हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं अभिषेक भार्गव, BHARGAVA CLASSES के इस यूट्यूब चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारे वीडियो का टॉपिक है वो है GSAT-11। अब ये GSAT-11 है क्या, इसके बारे में आपको पूरा डिटेल जो है, जो आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं उस टाइप के क्वेश्चन और इसके बारे में डिटेल वो सारा कुछ अभी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे क्वेश्चन जरूर आपके एग्जाम में जो है पूछा जाना है। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा और इसका पीडीएफ जो है आप फ्री में जो डाउनलोड कर सकते हैं वो डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप पे जाकर BHARGAVA CLASSES आप लोग टाइप करोगे तो आपको मिल जाएगा और वहां जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। ज्वाइन करने के बाद फ्री में आपको पीडीएफ जो है डाउनलोड करने के लिए मिल जाएगा। तो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा और मैं लास्ट में क्वेश्चन पूछूंगा उसका आंसर जरूर दीजिएगा। तो GSAT-11 है क्या, इसके बारे में चलिए डिटेल में बात करते हैं। तो उससे पहले एक बात और कि अभी तक अगर आप लोगों ने BHARGAVA CLASSES के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए और इसे हमने एक बेल का आइकन आएगा इसको जरूर प्रेस करिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो ये देखिए लॉन्च जब हुआ था ये 5 दिसंबर को अभी भी लॉन्च हुआ है GSAT-11, ठीक है। GSAT-11 इसका नाम है 11, ठीक। तो इसके बारे में आपको डिटेल में बताता हूं अभी, तो चलिए देखते हैं, इसके बारे में बात करते हैं। देखिए जो जो पॉइंट इंपॉर्टेंट बताऊंगा, ठीक है, वो नोट डाउन करते चलिएगा, ठीक। तो भारत का अब तक का सबसे भारी भरकम उपग्रह, देखिए भारत का अब तक का, ठीक है, अब तक का क्या है ये भारी भरकम उपग्रह जिसका नाम है GSAT-11। अब देखिए GSAT-11 से आप क्या समझ रहे हैं, ठीक है, GSAT-11, तो GSAT-11 से देखिए यहां पर इसका नाम लिखा हुआ है Geo Synchronous satelite, तो ये इसका नाम है Geo Synchronous satelite, ठीक है। GSAT मतलब ये इसका नाम है पूरा GSAT-11 का। तो आपको याद रखना है कि GSAT का मतलब क्या होता है, तो GSAT का मतलब होता है Geo Synchronous satelite, ठीक। 11 इसका नाम है, सफलतापूर्वक लॉन्च कर दिया गया है, तो इसको लॉन्च कर दिया गया है पांच पांच दिसंबर को, मैंने आपको बताया इसे। अब देखिए यहां पर एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल कर आएगा। पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसका पूरा नाम क्या है, ठीक। उसके बाद में दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल कर आ रहा है कि इसे भारतीय, और देखिए पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये भारी भरकम भारत का पहला उपग्रह है। दूसरा पॉइंट निकल कर आया कि GSAT-11 का पूरा नाम क्या है, यानी GSAT का मतलब क्या होता है वो मैंने आपको बताया। तीसरा पॉइंट अब नोट डाउन करिएगा कि इसे सफलतापूर्वक जो है लॉन्च कर दिया गया है। इसे यूरोपियन अंतरिक्ष, ये याद रखिए यहां से यहां तक का यूरोपियन अंतरिक्ष एजेंसी एरियानेस्पेस ने एरियाने 5 रॉकेट से, यानी कि इस रॉकेट से इसको लॉन्च किया गया है, ये आपको याद रखना है। तीसरा पॉइंट जो है वो है, ये मैंने रेड कलर से जो लिखा है एरियाने 5 रॉकेट से लॉन्च किया है। और चौथा पॉइंट आता है यहां पर, इसी पेज के लिए चौथा पॉइंट है कि इसे जो एरियानेस्पेस है, जो यूरोपियन अंतरिक्ष अंतरिक्ष स्पेस है, उसके फ्रेंच गुआना से प्रक्षेपित किया गया। कहां से किया गया? तो फ्रेंच गुआना से प्रक्षेपित किया गया। तो आपको ये चार पॉइंट तो एकदम नोट डाउन कर लेना है कि सबसे भारी भरकम जो भारत का उपग्रह कौन सा है, तो वो है GSAT।
उसके बाद में दूसरा जो है GSAT का नाम क्या है, तो GSAT का नाम है Geo Synchronous satelite. उसके बाद में तीसरा है कि इसको यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी एरियानेस्पेस के एरियाने-5 रॉकेट से लॉन्च किया गया है। कहां से? तो फ्रेंच गुआना से, ठीक है। इतना पॉइंट आपको याद कर लेना है। उच्च प्रवाह क्षमता वाले इस संचार उपग्रह का निर्माण भारतीय अंतरिक्ष एजेंसी ISRO ने किया। अगर आप लोग ISRO का नाम नहीं जानते तो देखिए मैंने यहाँ पर नीचे में लिख दिया है, जो भारत की अंतरिक्ष एजेंसी है उसका नाम हिंदी में लिखा हुआ है, ये इंग्लिश में Indian Space Research OrganisatioN, ठीक है। बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर है, तो ये भी नोट डाउन कर लीजिएगा क्योंकि ये सारे पॉइंट जो है बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है और आपके लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इन्हीं में से क्वेश्चन पूछा जाता है हर साल। अब GSAT देखते हैं, जाने कितना विशालकाय है यह उपग्रह। तो ये उपग्रह जो भारत का सबसे भारी भरकम उपग्रह है, तो ये कितना विशालकाय है वो भी देखिए। अब इसका जो वजन है भारत में अभी तक जो है इससे भारी भरकम सैटेलाइट नहीं था, ठीक। तो इसका जो वजन है वो नोट डाउन करिए, अट्ठावन चौवन किलोग्राम। आपको इस प्रकार याद करना है, किस प्रकार? अट्ठावन चौवन किलोग्राम। GSAT उपग्रह का वजन कितना है? अट्ठावन चौवन किलोग्राम। तो ये नोट डाउन करिए। आप जब भी इस पीडीएफ को डाउनलोड करेंगे तो ये जितने पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ ये सारे डाउनलोड करिएगा, क्योंकि ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अट्ठावन चौवन किलोग्राम GSAT का वजन है, चार मीटर है इसके हर एक सौर पैनल की लंबाई, ये भी पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर। छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर होगा स्थापित, मतलब यहां से छत्तीस हजार किलोमीटर के ऊपर ये क्या होगा, स्थापित किया जाएगा। GSAT-11 पंद्रह साल से अधिक होगा इसका जीवन काल, मतलब ये पंद्रह साल तक एक्टिव रहेगा, ठीक है। अभी मैं इसके बारे में सब कुछ बताने वाला हूं, ऐसा मत सोचिए कि मैं कुछ नहीं बताऊंगा, इसी पेज में नहीं समाप्त होगा, आगे बहुत सारी इसके बारे में जानकारी आप लोग को मिलती रहेगी। तो देखिए जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट है पहले तो उन पर ध्यान दीजिएगा अच्छे से कि अट्ठावन चौवन किलोग्राम GSAT का उपग्रह का वजन है GSAT-11 का, फिर चार मीटर इसके हर एक सौर सौर पैनल की लंबाई है, छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित होगा, पंद्रह साल से अधिक होगा इसका जीवन काल, मतलब पंद्रह साल तक ये एक्टिव होगा, 500 करोड़ रुपए लगभग इसकी लागत है, ठीक है। कितने करोड़ रुपए? 500 करोड़ रुपए। तो यहाँ जितने भी मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया वो सारा चीज आपको नोट डाउन कर लेना है। अब दूसरे पेज के ऊपर चलते हैं, देखते हैं तो GSAT किस लिए प्रक्षेपित किया गया है? इंटरनेट रफ्तार में मदद करने के लिए, यानी इंटरनेट की रफ्तार बढ़ाने में मददगार साबित होगा क्या GSAT-11, ठीक है। इसको खासकर इंटरनेट की स्पीड के लिए, गांव-गांव में इंटरनेट पहुंचाने के लिए और जितने भी अभी तक यूज नहीं कर पा रहे हैं गांव में उनकी मदद करने के लिए और भी बहुत सारे संचार क्रांति के रूप में इसको उपयोग में लिया जाना है। तो इंटरनेट की रफ्तार बढ़ाने में मददगार। 40 ट्रांसपाउंडर लगे हैं इस उपग्रह में, कू बैंड और का बैंड आवृत्तियों में। देखिए कू बैंड और का बैंड आवृत्तियों में कभी कभी पूछ लिया जाएगा। 14 गीगाबाइट प्रति सेकंड की दर से डाटा भेजने में सक्षम है। कितने? 14 गीगाबाइट प्रति सेकंड की दर से डाटा भेजने में सक्षम है। यह ट्रांसपाउंडर इस तरह से उच्च बैंडविड्थ संपर्क प्रदान करने में सक्षम है, ठीक। इससे देश में इंटरनेट की रफ्तार में उल्लेखनीय सुधार आएगा, सूचना तकनीक के उन्नत उपकरण बनाए जा सकेंगे, ग्राम पंचायतों तक इसके जरिए कवर लिया जा सकेगा, इससे ई गवर्नेंस को बढ़ावा मिलेगा, ज्यादा से ज्यादा इंटरनेट उपभोक्ताओं को डाटाबेस का संचालन करने में इससे मदद मिलेगी। तो ये इसके कुछ पॉइंट है। और ये ट्रांसपाउंडर क्या होता है इसके बारे में मैं आपको बताता हूं। तो देखिए ट्रांसपाउंडर क्या है, विशिष्ट संकेतों को ग्रहण करने के लिए तैयार किया गया विद्युतीय उपकरण। देखिए कभी कभी पूछ सकता है कि ट्रांसपोंडर क्या है, ऑप्शन दे देगा तो क्या है, विद्युतीय उपकरण है। क्या है, विद्युतीय उपकरण। इसको विशिष्ट संकेतों को ग्रहण करने के लिए तैयार किया गया विद्युतीय उपकरण है जो स्वचालित रूप से विशिष्ट उत्तर भी भेजता है। तो आपको यह भी नोट डाउन करना है कि ट्रांसपोंडर क्या है। सीमित बीम मजबूत सिग्नल, ठीक है, सीमित बीम है और मजबूत सिग्नल होगा इसका। यह भारत की मुख्य भूमि और आसपास के द्वीपों तक सुविधा प्रदान कर सकेगा। यह कई स्टॉप बीम का उपयोग करता है जो इंटरनेट की गति और संपर्क को बढ़ाएगा। स्टॉप बीम विशेष रूप से केंद्रित संकेत है जो उपग्रह का भौगोलिक क्षेत्र तय करता है। बीम अर्थात किरण जितना सीमित होगा क्षमता उतनी ही ज्यादा होगी। पूरे देश को कवर करने के लिए उपग्रह बीम का प्रयोग करेगा, ठीक है, उपग्रह जो है बीम का प्रयोग करेगा। तो ये ट्रांसपाउंडर है, इसके बारे में भी थोड़ा सा नॉलेज आपको मालूम होना चाहिए। अब देखते हैं इंटरनेट क्रांति के लिए चार उपग्रह। तो देश में इंटरनेट क्रांति के लिए चार उपग्रह प्रक्षेपित करने की योजना है, जिसमें से GSAT 19 व GSAT 29 पहले ही प्रक्षेपित किए जा चुके हैं। आपको यह भी मालूम होना चाहिए कि GSAT 19 और GSAT 29 पहले ही प्रक्षेपित किए जा चुके हैं। और GSAT जो है वो कब किया गया, GSAT 11 5 दिसंबर को रात दो बजे से दो बजकर तेईस बजे के बीच छोड़ा जाएगा, ठीक है। ये देखिए अब ये छोड़ जा, छोड़ा जा चुका है, तो पांच दिसंबर वाला डेट आपको याद रखना है कि पांच दिसंबर को GSAT 11 छोड़ा गया। GSAT का पूरा नाम क्या है, GSAT क्या है, GSAT के बारे में तो अभी तक आप लोगों ने ये जो है समझ लिया होगा। GSAT 20 अगले साल प्रक्षेपित किया जाएगा, ठीक। ISRO के अध्यक्ष सिवन के अनुसार उच्च प्रवाह क्षमता वाले चार उपग्रहों का प्रक्षेपण साल 2019 से देश भर में 100 से अधिक गीगाबाइट की ब्रांड ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी प्रदान करेगा। तो ये चारों मिलाकर 100 से अधिक गीगाबाइट की ब्रांड बैंड कनेक्टिविटी ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी प्रदान करेंगे, ठीक। अब देखते हैं GSAT का उपयोग क्या है। तो GSAT का उपयोग क्या होगा, संचार प्रणाली में गति में वृद्धि करना। अभी तक कितने GSAT लॉन्च कर दिए गए हैं, तो GSAT जो है अभी तक 2001 से लेकर 2018 तक 20 GSAT लॉन्च कर दिए गए हैं। अब देखिए यहां पर दो क्वेश्चन मैं आप लोगों को देता हूं कि GSAT <clears throat> किसके द्वारा GSAT 11 को लॉन्च किया गया है, किसके द्वारा GSAT को लॉन्च किया गया GSAT 11 को, इसका जीवन काल जो है कब तक का होगा। ये मैंने दोनों पॉइंट के आंसर जो है आपको बताए हैं, तो आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। इतने ही पॉइंट है GSAT 11 से जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस पेज को याद रखिएगा जितना भी मैंने बताया, क्योंकि यहीं से जो भी प्रश्न पूछा जाएगा तो वो यहीं से पूछा जाएगा कि GSAT 11 को कौन से यूरोपियन अंतरिक्ष एजेंसी जिसका नाम है एरियानेस्पेस, या और कौन से रॉकेट एरियाने 5, ठीक है, कहां से, तो फ्रेंच गुआना से। इसका वजन कितना है, तो अट्ठावन चौवन किलोग्राम है, चार मीटर, ये फिर याद रखिएगा पंद्रह साल से अधिक का इसका जीवन काल होगा, जो क्वेश्चन मैंने पूछा है, ठीक। 500 करोड़ रुपए से अधिक लागत होगी। GSAT का पूरा नाम Geo Synchronous satelite, फिर Indian Space Research OrganisatioN का ये स्पेस है, ठीक। तो ये सब कुछ जितना भी मैंने आपको बताया ये सब नोट डाउन करिएगा और पीडीएफ जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा और ये आंसर दोनों के मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही था। अगर वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा या अच्छा लगा तो लाइक जरूर करिएगा ताकि मेहनत को एप्रिसिएशन मिले, ठीक है। और आपके उपयोग के लिए भी बहुत ज्यादा जरूरी है, आपके आने वाले एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय भारत।